Subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
और श्रीनगर को हंगामी बुनियादों पर स्मार्ट सिटी बना दिया गया है।
इंटरनेशनल फिल्म्स की शूटिंग होने वाली है इस वक्त जम्मू कश्मीर के अंदर, ये डिसाइड कर लिया गया है, ये फैसला ले लिया गया है।
अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा? हॉलीवुड मूवीज यहाँ पे शूट होंगी, बॉलीवुड की तो हो ही रहे मूवी शूट यहाँ पे।
सर ये बताइए कि ये भारत के नुक्ता नज़र से तो एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि इस तरह का इंटरनेशनल।
श्रीनगर में 22 से 24 मई को जी ट्वेंटी ग्रुप का इजलास शुरू हो चुका है।
दुनिया भर से जो 20 ममालिक आ रहे हैं, यानी दुनिया भर की जीडीपी का 80 परसेंट, दुनिया भर की ट्रेड का पचहत्तर फीसद, दुनिया भर की आबादी के 60 फीसद को रिप्रेजेंट करने वाले ममालिक और उनके मंदूबीन जब श्रीनगर में मौजूद होंगे तो आपको पता है कि इसका कितना इम्पैक्ट होगा। ये
क्या दुनिया भी अब ये चीज को मानने पे मजबूर हो चुकी है कि आने वाला टाइम इंडिया का है?
लगता तो ऐसा।
जी ट्वेंटी दुनिया की 20 बड़ी मईशतों की तंजीम है।
और श्रीनगर का मकाम जो मुंतखब किया गया है उससे दुनिया भर को ये पैगाम देना है कि भारत पाकिस्तान पर सबकत ले जा चुका है, ना सिर्फ पाकिस्तान पर बल्कि चाइना को भी एक बहुत बड़ा मैसेज देने की कोशिश की जा रही है।
जी ट्वेंटी को लेकर ये जो आपको मैंने खबर दिखाई बताई, इसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे जो पाकिस्तानी मीडिया पे चीज चल रही है?
देखिए, बहुत टाइम से कश्मीर का इशू जो है वो है बहरहाल पाकिस्तान और भारत के बीच में, जो सॉल्व नहीं हो पा रहा। लेकिन उसमें थोड़ा सा अब हम लोगों को मेच्योर होना पड़ेगा, स्पेशली पाकिस्तान को, कि अगर जी ट्वेंटी के कोई इवेंट या कोई भी इवेंट अगर कश्मीर में होता है तो उसमें हमें बोलना नहीं चाहिए और हम कुछ कर भी नहीं सकते। लेकिन बहरहाल एक तरीका है, एक आदत सी है हम लोगों की, वही चीज अब भारत के साथ है कि वो जी ट्वेंटी की वहां पर समिट करा रहे हैं और पाकिस्तान की तरफ से शोर मचाया जा रहा है।
चंद हफ्ते पहले भारत में जो एससीओ का समिट हुआ था वहाँ भी वो अपनी कश्मीर की बातें करके आए, लेकिन दुनिया ने कोई तवज्जो नहीं दी। और अब तो दुनिया ने बिल्कुल तवज्जो नहीं दी, दुनिया तो श्रीनगर पहुंच गई। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से। सर ये बताइए कि ये भारत के नुक्ता नज़र से तो एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि इस तरह का इंटरनेशनल समिट जिसमें दुनिया के इंतहाई अहम ममालिक के लोग शरीक हों और वो पाकिस्तान की लैंग्वेज के मुताबिक कोट अनकोट डिस्प्यूटेड कश्मीर में, मगर उन्होंने किसी ने परवाह ही नहीं की सवाए चीन के। तो आप सर इस को कैसे देखते हैं, क्या ऑप्टिक्स हैं भारत के और क्या भारत के अज़ाइम हैं?
<clears throat> देखें जी, जो इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये एक सक्सेसफुल इवेंट था। इसमें जो चीन के हवाले से जो एक काम हुआ जिसको आप एक डिस्प्यूट कह सकते हैं, तो वो ऑलरेडी एक्सपेक्टेड था। मैं नहीं समझता कि कोई भी जो इंडियन पॉलिसी मेकर है या डिसीजन मेकर है उसको ये नहीं पता था कि ये होगा, डेफिनेटली होगा। और इसमें दो चीज़ों की वजाहत बड़ी ज़रूरी है, चूँकि पाकिस्तान में जो अवाम को जो है ना मिसगाइड किया जाता है और चीज़ें जो है ट्विस्ट करके तो झूठ को सच और सच को झूठ बना के जो पेश करने की बातें हो रही हैं।
है। मगर मेरा ख्याल है पाकिस्तान को ऐसा नहीं करना चाहिए था और इस इवेंट को आराम से हो जाने देते, इसलिए कि रोक आप सकते नहीं। ठीक है, आपने थोड़ा बहुत शोर मचा के सऊदी अरब और इसके अलावा टर्की और चाइना को रोक दिया है, मगर उससे भारत को कोई फर्क पड़ता नहीं है। इससे अगर तीन कंट्रीज नहीं भी गई तो उनकी उनका जो इवेंट था वो तो कंप्लीट हो गया, लेकिन नाम तो हमारा खराब हुआ कि हम बिला वजह शोर मचा रहे थे जो हमें नहीं करना चाहिए था।
आरजू जी, मुझे ये बताएं, आपने बोला भारत को फर्क पड़, नहीं पड़ता इससे, भारत को भारत को फर्क पड़े या ना पड़े, इस टाइम पाकिस्तान को देखना है। पाकिस्तान की इस टाइम जो कंडीशन है, आपको नहीं लगता कि डॉलर 305 हो चुका है, 305 का, और भारत में जी ट्वेंटी की मीटिंग हो रही है, वो तो फिर डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं। इस टाइम आम पाकिस्तानी के लिए या फिर मेरे लिए या फिर आपके लिए बड़ी खबर कौन सी होनी चाहिए? डॉलर 305 हो गया, ये परेशानी वाली बात है, या भारत में जी ट्वेंटी हो रही है, ये परेशानी वाली बात है?
देखिए, हम इकोनॉमी के अलावा हर तरफ की बात कर रहे हैं। हम वो नाइन्थ मई से भी बाहर नहीं आ रहे। जो नाइन्थ मई को जो कुछ हुआ, जाहिर है उसको कोई पाकिस्तानी सपोर्ट नहीं कर रहा, गलत हुआ था, लेकिन फिर भी अब उसमें से हमें बाहर आ जाना चाहिए। अब हमें अपनी इकोनॉमी को देखना चाहिए। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, डॉलर जो है वो 305 का हो गया है, और ये सिर्फ डॉलर की बात नहीं है, हर करेंसी बढ़ चुकी होगी, हर चीज महंगी हो चुकी होगी, और लेकिन उसके ऊपर कोई बात नहीं कर रहा।
डेफिनेटली।
ये जो मैं और आप बात कर रहे हैं इंटरनेट पे, इसका बिल भी बढ़ जाएगा और आ, हमें इसको ज्यादा पे करना पड़ेगा। और हम वर्किंग क्लास है, हम लोग कोई वो वडेरा सिस्टम हमारा नहीं है कि हमारे बहुत कोई जायदादें रखी हुई हैं या वो है। जाहिर हम लोग मेहनत करते हैं, हम काम करते हैं, और हमारी वजह से, हमारे जैसे वर्किंग क्लास की वजह से थोड़ा बहुत जो संभाला लिया हुआ है, लेकिन फिर भी आ, पाकिस्तान उस तरफ नहीं देख रहा, ना स्टेब्लिशमेंट देख रही है और ना ही हमारी जो कहना चाहिए गवर्नमेंट है वो देख रही है। बल्कि अगर आप टीवी चैनल्स को देखें तो आपको ये जी ट्वेंटी पे जो हमारे यहाँ बार बार बात की जा रही है, उसके अलावा एक चीज और नजर आएगी, और वो ये कि हमने करोड़ों के कमर्शियल्स चला रहे हैं हम हर चैनल के ऊपर, सिर्फ ये बताने के लिए कि हम अपनी फौज के साथ खड़े हैं, कि हमारी फौज बहुत अच्छी है, हमारी फौज के साथ हमारा जो है वो हम पूरी ईमानदारी के साथ अपनी फौज को सपोर्ट कर रहे हैं। इस चीज के ऊपर करोड़ों रुपए जो है वो इन्वेस्ट किए जा रहे हैं। अब गवर्नमेंट कर रही हो चाहे स्टैब्लिशमेंट कर रही हो, बहरहाल पैसा तो पाकिस्तान का है। और ना सिर्फ ये, आप जिस शहर में जाएं पाकिस्तान के इस वक्त, लाहौर, कराची, कई लोगों ने जो है वो छोटे छोटे क्लिप लगाए हैं सोशल मीडिया के ऊपर।
तो उसमें मैं बार बार इस पे दो तीन जगहों और भी बात कर चुका हूँ and I think is worth repeating कि चीन ने जो स्टैंड लिया है वो इसलिए नहीं लिया है कि चीन अचानक को कश्मीरी अवाम का हमदर्द हो गया या चीन को जो है वो आज़ादियों से या कोई हक़ खुद इरादियत से या ह्यूमन राइट से हमदर्दी हो गई। <clears throat> ज़ाहिर है कश्मीर के अंदर अगर कोई इशू डिस्कस हो रहे हैं तो यही इशू है ना, और तो कोई इशू नहीं है। तो <clears throat> इसकी वजह यह है कि चीन का अपना बहुत बड़ा वेस्टेड इंटरेस्ट है कश्मीर डिस्प्यूट के अंदर। और मैं बार बार ये जिक्र कर चुका हूँ कि जब आप बात करते हैं ना जी कश्मीर डिस्प्यूट, तो उससे मुराद कोई वेल ऑफ कश्मीर की वो छोटा सा इलाका नहीं है, बल्कि इससे मुराद former state of Jammu and Kashmir, जो कि एक बहुत बड़ी स्टेट है, साढ़े चौरासी हज़ार मुरब्बा मील इलाके पे फैली हुई, उसकी बात हो रही होती है। <clears throat> तो जाहिर है कि कश्मीर डिस्प्यूट नटशेल में पूरी स्टेट के हवाले से होता है। तो उस स्टेट में जो है ना वो चीन के टेरिटोरियल इंटरेस्ट है। चीन के पास दो तीन किस्म की टेरिटोरी है जो कि former state of Jammu and Kashmir से मिलती से जुड़ती है और जो उसका हिस्सा है। फॉर एग्जांपल जो है चीन से 62 में चीन ने कुछ इलाके इंडिया से जो लिए थे वो उनमें से कुछ जो है वो state of Jammu and Kashmir का हिस्सा हैं। सिक्सटी टू में पाकिस्तान ने जो गिफ्ट किया था चीन को एक बहुत बड़ा जो है ना चंक ऑफ लैंड, ये गिलगित से आगे जो है इलाके में लद्दाख के टेरिटोरी से जो जुड़ता है, वो ऑल्दो के वो कहते हैं कि उसमें हमने कंडीशन डाली हुई है कि ये मसला कश्मीर हल होगा तो हम इसको रीओपन करेंगे।